हेलो एवरीवन, मेरा नाम हर्ष है और आप सभी का स्वागत है इस एंड्रॉयड डेवलपमेंट ट्यूटोरियल सीरीज़ में, जिसमें हम एक musicplayer application बना रहे हैं। सो इन this video हम हमारे इस सॉन्ग नेम को एक मूविंग सॉन्ग नेम बनाने वाले हैं। मीन्स ये अपनी पोजीशन से ऐसे कंटिन्यूसली आगे मार्क्यू करता रहेगा। ओके, सो मूविंग टेक्स्ट को एंड्रॉयड में मार्क्यू टेक्स्ट कहा जाता है। सो सबसे पहले मैं इस टेक्स्ट व्यू में आ जाता हूँ। यहाँ पे मैं कुछ प्रॉपर्टी सेट करने वाला हूँ। सो सबसे पहली प्रॉपर्टी है एलिप्स साइज, एंड यहाँ पे मुझे मार्क्यू सेट करना पड़ेगा। ये बताता है कि एक मूविंग टेक्स्ट है। एंड उसके बाद मुझे मार्क्यू की लिमिट सेट करनी पड़ेगी। सो मुझे बताना पड़ेगा कि कितनी बार रोटेट करे। सो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ move marquee for ever. So यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूँगा मार्क्यू फॉर एवर। इसका मतलब हमेशा नियरली इन्फानाइट टाइम्स ये कंटिन्यूसली मूव करते ही रहे। एंड उसके बाद एक एट्रीब्यूट मुझे यहाँ पे और ट्रू करना पड़ेगा जो है single line. Okay, single line को भी मुझे ट्रू करना पड़ेगा क्योंकि मल्टीपल लाइंस में मूविंग टेक्स्ट वर्क नहीं करता। आपको ये एट्रीब्यूट का भी ध्यान रखना पड़ेगा। अब हमारे now playing में आ जाते हैं एंड यहाँ पे ऑन रिज्यूम मेथड के अंदर मैं कुछ वर्क करने वाला हूँ। सो ऑन रिज्यूम में यहाँ पे बाइंडिंग डॉट जो हमारा सॉन्ग नेम है, song name np dot is selectable करके एक एट्रीब्यूट है and is equal to true करना है। ओके, that's it. आपको यहाँ पे सिर्फ ये एक लाइन ऐड करनी है। अब हमारे एप्लीकेशन को एक बार रन करके देखते हैं। सो फाइनली ग्रेडल बिल्ड हो चुका है, एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुकी है। एंड मैं कोई सॉन्ग पे क्लिक करके देखता हूँ एंड इसे पॉज कर देता हूँ, बैक। एंड हमारे अगर आप टेक्स्ट व्यू को देखोगे तो यहाँ पे जो सॉन्ग का नेम है वो कंटिन्यूसली मूव कर रहा है। यहाँ से मैं सॉन्ग चेंज करता हूँ एंड वो टेक्स्ट भी मूव कर रहा है। So that's it for this video. Thank you for watching and bye bye.